अखिरें दोस्तों आप देख रहे हैं कूल पलस सिस्टम दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे वालपुल इनटर रेफ्रिजेटर के बारे में जो कि यह डबल डूर का रेफ्रेजेटर है और इसमें इसके अंदर के पार्ट आते हैं वो पार्ट को हम चेक करकर आपको दिखाएंगे कि एक्ट्वल में डिफोरोस्टिंग का प्रब्लम आता है तो फोल्ड क्या होता है तो दोस्तों अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करें इससे आनुवली वीडियो का नोटिफिक्रेशन आपको जल से जल मिल सके जैसा कि आपको दिख रहा होगा वाइलपुल का डाबल दोर फ्रीज इनोटर रेफ्रेज़ेटर है और यह थ्री स्टार रेफ्रेज़े प्रेटर है जो हम चलते हैं फ्रीज के अंदर की तरफ जैसा कि आपको दिख रहा होगा कि अंदर में हमने आगे इसको चेक किया तो इसमें बिलकुली इसके एबाप ऑपरेटर में आइस जमा हुआ था आगे के कपर को अगर हम खोलेंगे तो इसमें देखने को मिलेगा इस के सेंसर लगा होता है जैसा कि आपको दिख रहा होगा यह सेंसर लगा होता यहां पर और जो है यह जो सोकेट है यह डीसी फैन मोटर का है उसके बाद में एक सोकेट है यहां पर इसके आइस को हमने पहले मेल्ट कर दिया है मेल्ट करने के बाद आप हम इसको पहले मीटर के ज जो कि यहां यहां पर drainage line के साथ में भी आटेज होता है तो इसमें क्या है कि आइस मेल्ट होता रहेगा और अच्छे से drainage line में जो है वो पानी नीचे की साइड में एकठा हो जाएगा तो दोस्तों जैसा कि हमने एक डिजिटल लिमीटर यहां पर रखा हुआ है इसका जो मोड है वो 20 के लिए मोड में हमने रखा हुआ है और यहां पर जो आपको दिख रहा होगा यह पिंक लर का जो वायर है दो यह थर्मल फ्यूज का है इसको भी हम चेक करेंगे अगर थर्मल फ्यूज का भी प्रब्लम रहेगा तो भी डिफ्रोस्ट का ही प्रब्लम होगा या तो यह तो जैसा चिज यह ने को पहले है तो टोन्डी किलôm मोड में रख दिया्व और यह के पहले तर्मल फ्यूज को पहले चेक करेंगे कुसको continuity mode में चेक करेंगे जैसा कि हमको यह दिख रहा है यह continuity mode हो गया अब हम आपको चेक करके दिखाते हैं thermal जो pink color का है जैसा कि आपको है कि हमने इसको देखें यहां पर लगा दिया यानि कि यह thermal तो यह तर्मल फ्यूज जो आपको बदली करने की जरूद पड़ेगी यह तर्मल फ्यूज सही है तो हम इसको बदली नहीं करेंगे अब इसको और सूंप जल्दी खराब करेंगे हम इसके डारेक्ट दिफ्रोजिटर को चेक कर लेंगे तो अब हम इफ्रोजिटर को चेक करने के लिए है वापिस इसको 20kaos mode में हमको रखना है तो हमने को सेलेक्क कि इसको होंच करने के लिए जा रहे हैं। ज्यसाय कि इसमें कोई भी रिस्टेंस नहीं शोह कर रहा है अब हम वापिस और आप क्रमे अपने क्लंसमें चेक आप हम इसको वापिस चेक करेंगे तो यानी कि यह डिफूरीटर में कोई भी पॉइंट वैंनों नहीं हो रहा है पीछी इसको सप्लाइच दे रहे थी लेकिन इसमें डिफूरोष नहीं हो रहा था अगर सही रहे हैं डिफूरीटर जाएगा खराब हो जाएगा तो ऐसा ही फ और रेफ कमपार्टमेंट में कुलिंग बिल्कुली नहीं होगी तो इस तरीके से आपको चेक करना है जैसा कि इसमें पॉइंट लेवल नहीं सो कर रहा है यह जानी कि यह खराब हो गया है यह यह फिर को बदली करेंगे तो यह प्रोब्लम बिल्कुली सौल्व हो जाएगा आ नहीं थर्मल फ्यूज चेक करके आपको इसमें वर्क करना है और फिर यह प्रोब्लम आपका सौल्व हो जाएगा जैसा कि आपको दिख रहा होगा सामने अब हम इसमें नए हीटर को लाके इसमें स्टॉल करेंगे इसमें डालेंगे तो यह प्रोब्लम जो है वह प्रॉपर सही तरीके से हो जाएगा और इसमें जो केपलरी है वह एल्मॉनियम की आती है कौपर की नहीं आती है जैसा कि आपको यहां पर दिख रहा होगा यह पूरा सिस्टेम ही पूरा अल्मॉनियम है और खाली कंप्रेसर के पास ज्यादा ज्यादा आठ हिंच है आठ हिंच के है तो लाइक करें शेयर करें साथे सब्सक्राइब बनाना भूले मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में